How are you? Hope you all are fine. Welcome to our channel Marge All Education. आज क्या हमारा टोपिक है संधी, जिसे इनी इसमें क्या है कहते हैं जॉइनिंग. संधी क्या होता है? संधी का अर्थ जो होता है, मेल या जोड. क्या क्या संधी का अर्थ है? मेल या जोड. किस्ता मेल किस्ता जोड़ अभी देखते हैं संधी जो है दोजभन्यों के पास पास भूने के कार उनके आपसी मेल से उत्पन हुए विकार को जो है या प्रिवर्तन को मेल से जो उत्पन हुआ विकार है उसको या प्रिवर्तन को संधी करते हैं क्या संधी हम कि दोधवन्यों के पास-पास आने के बाद उनके अंदर जो मेर होता है और उस मेर से जो परिवर्तन या जो विकार आता है उसे हम संधी कहते हैं जैसे गज प्लस आनन, क्या हो गया, गजानन, गज प्लस आनन, गजानन, जिसे हम क्या रहते हैं, गनेश जी, नर प्लस इश, नरेश, नर प्लस इश, नरेश, इसे अब हम संधी के भेद देखेंगे, संधी के टीम भेद होते हैं, स्वर संधी, व्यंजन संधी, विसरक संधी स्वार संधी किस-किस के मिल से बनती है? स्वार, स्वार प्लस जब यहां भी स्वार हो और यहां भी स्वार हो जैसे Şimdi अमने गजानद लेखा है किसका वो है यह स्वार संधी का ही है गज मतलब इसके, अगर हम इसको शब्दों को तोड़ के लिखाएंगे तो क्या होगा? गधन, अ-धन, जधन, अ तो लाच में क्या है? अ फिर उसके बाद क्या है? आनन अ-धन, न, धन, अ-धन, न, धन, अ इस तरह से, इन दोनों का मेल गुआ है इस अ का और इस आ का, दोनों ही क्या है, दोनों ही स्वर है, इसलिए ये कौन सी संधी हुई गजानन में, कौन सी संधी हुई स्वर संधी, कहने का भाली है कि स्वर संधी जो होती है, उसके दोनों तरस, दोनों तरस क्या होता है, स्वर होते है, आ हो, ई हो, उ हो, कुछ भी हो, लेकिन होता है दोनों साइल ओनली केवल स्वर्ड दोनों और स्वर्व का जब्यन होता है तो उसे हम क्या हैंगे स्वर्संदी कहेंगे इसी तरह आगे देखते हैं व्यंजन संदी हमने अगर स्वर्व में हें और व्यंजन का सूद्स इसकी है एंदर का मिश्रण हो तो वह क्या जैसे अगर हम इसको कर लिखते हैं तो यह किस किस का मेल है अ धन अ इसी तरह से न जो है किस किसका है न धन अ सभी में अ का योग होता है जब हम ए आ लिखते हैं उसके उसमी लेकिन व्यंजन कब होता है जब उसके नीचे हलंत लगा होता है अगर हलंत नहीं लगा हुआ तो वह समझनों कि जो है क्या है वे सवर है, तो है क्या है। संदी में क्या क्या है यकल्द चाहिए युद से इधर को chegते ह। तो एक तरफ यह have जिसके निचे हलंद लगा हुआ तो जतले होगा संदि होगा है दोनों तुर्फ दोनों यह थे तो आधाश हॐँसरदी क्या की के लिए विधरिहं के इसके बाद हम देखने हैं क opens a lot क्या लिते हैं जो तो अंग है हमने आमें क्या था ना यह जो होती है दो विंदू यह क्या होता है यह विसर्ट का साइन होता है जिसे हम क्या बोलते हैं है कि सांग में है कि आवाज में हम इसको इसको इस्तिमाल करते हैं तो इसे क्या करेंगे जिसके अंदर यह विसर्ट हो मतलब कि है कि मैं इसको बताँगा कि इसको क्या स्वार कहते हैं बनते हैं या इसमें कौन सी मातरा बनते ही या आपको डेटेल में बताऊगे जब इसके रूप करेंगे लेकिन जिसमें पहली साइट यह है कि रिविश्थ का निशान के छाहिए व्यांजन के साहिव और safety होगी कुंछा शनुगी वियन्जन संधी होगी, example के साथ में आपको इसे बड़ी detail में कवाओंगे, विसर्ग और उसके साथ से स्वर हो, या विसर्ग उसके साथ वियन्जन हो, तो ये कौन से संधी होगी, विसर्ग संधी, इस तरह हमने ये किनों देखे, आप इनको detail में देखते हैं, स्वर्षंधी स्वर्षंधी कीसे कहते हैं, दो स्वरों का आपस मेन में जब होता है, तो उसमें जो विकार आता है, उसे क्या कहते हैं, उसे स्वर्षंधी कहते हैं, इती प्लस आदी, इती प्लस आदी क्या होगा, इत्यादी, क्या होगा, इत्यादी, इती में क्या है स्वर ई, और आदी में क्या है स्वर आ, तो ई धन आ क्या वनगा, या, इती प्लस आदी, इत्यादी, इत्यादी, ये क्या है स्वरसंधी, आगे देखते हैं स्वरसंधी के पांच भेद होते हैं, कौन कुर से होते हैं, सबसे पहले हम करेंगे दिर्ग संदी, दिर्ग संदी में क्या है, समान स्वरों के बीच होने वाली संदी, दिर्ग संदी के राकिया, जिसके अंदर दोनों तरफ समान हो, दोनों तरफ स्वर जो है समान होते हैं, जैसे आ धन, मेल होता है और मात्राइं जो हैं बड़ी आती है बड़ी आ की मात्रा बड़ी इक की मात्रा तो उसे क्या करेंगे हम देज संधी इसमें के अबर तीन ही स्वारा हाती है आ, इ, और, उ A, मतल épo को चाहती है? A, E और U जिसके अंदर A और A का मेल होता है E और E का मेल होता है U और U का मेल होता है मातलाएं क्या बनती है? A, E और U की मातलाएं बनती है जैसे gerek McGeas सदे धनर्ष क्या मुझत दे अर्ष क्या सद्ट पीड़ा ? यह य को विंजन बढ़ाएंगे तो इसके उन्द का स्वर किया है इसके अर्थ तो क्या हो गया य धन आ धन और या मतलब कि दोनुं आ जो है बड़े आति मतल़ा बड़ा आ बन गया तो यह क्या हो गया ? इसके बाद है एधन आ क्या बनता है कैसे 10 प्लस आनन 10 प्लस आनन दशानन 10 इसमें शवर के अंदर अगर हम स्वर नहीं कहाते है तो क्या है अ का स्वर है बनतान की बड़े आती के बाद किसी नात्र बड़े मात्र प्लस अर्थि ये कई बार भई competitive exams में भी आता है, अर्थी की जगे हम केलबर आर्थी बनायते हैं, तो हमारा ये गल्द हो जाता है, आप ज़ूर देखें, प्रिच्छा प्लस अर्थी होता है, तो इसमें क्या होगा, प्रिच्छा अर्थी, अक्षे, अक्षे में से भी अधर हंस्वार निकालेंगे, तो ये उसका तो आ हो नहीं है, क्योंकि दोनों बड़े आ होकर अधमे कर भी क्या बनाएंगे, बड़े आ की मात्रा ही बनाएंगे, जैसे विद्या प्लस आ ले, विद्या ले, यह में कोंसर स्वर है, आ का, और आ की क्या है, आ का, दोनों आ जितर क्या बने, बड़े आ की मात्रा ह विद्याले अगर इतने हैं छोटी E प्लस छोटी E क्या वड़ी बड़ी E कैसे वड़ी कवी प्लस इंद्र कवी छोटी E की मातरा लगी ना और ये भी छोटी E है कवी प्लस इंद्र कवींद्र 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 बोलके आप बोलों में तब आपको मातरा का पता चल जाया कवीी प्लस इंद्र कविंद्र व धन इधन उण क्या रणगी वींड これ सब्सक्राइब इसके बाद शोटी इप्लस बड़ी क्या होग्या बड़ी इप्रती प्लस प्रती प्लस इच्छा यहां कौन सी की मात्रा है छोटी ए की मात्रा और यह कौन सी है बड़ी ए तो दोनों निमिल्कत क्या बनाई है मात्रा बड़ी की मात्रा तधन छोटी ए धन बड़ी क्या वंगी ती तो क्या होगा प्रती प्लस इच्छा प्रती इच्छा इसके बाद है बड़ी E धन छोटी E तो बड़ी E लगेगी, जैसे देवी प्लस इच्छा देवी बड़ी की eltरा लगेगी है देवी प्लस इच्छा देवी इच्छा-व धन बड़ी E धन छोटी E, तो क्या वड़ीगी जहाण, वी जहीके देवी प्लस इच्छा — देवीच्छ इसी तरह बड़ी E push Бड़ी E he he Groß freeィ elder day — sh charming bee i say this is shrik इसके राद ऐसे ही तुल्थी होगी Чोटा अ प्लस बड़ा क्या हो गया? चोटा अ प्लस चोटा अ क्या हो गया? बड़ा या जैसे लगू प्लस उत्र लगु में चोटाउपी मातरा है और ये भी चोटाउपी मातर है और ये भी चोटाउपी मातर ये बढ़ाउपी बढ़ाउपी बनेगा जैसे मदू चोट हुष्मा तो मधू प्लस उश्मा क्या हुग है मधू उश्मा धर धनो मधू उश्मा क्या विए जूक है मधू लोगा Sumasına Lab Archana बढ़ा उधन छोटा उ तो ही बढ़ा उखी वनेगा जैसे वधू प्लस उट्सब प्लस उत्सब मतलो की मातरा बनेगी बढ़ा उल रहे का मतले कि भीष्यमी को comes और यह कुंसे युपे मातर है भूष्यते श्वॉर्जा वंगका qamik Hano cost 1 देखा में कि 5 ब्रीज इसंदीप के भेद सेक्किक करें थे सर संदी के भेद कितने वेद बताये थे मैंने पांच भेद बताये दिर्ग संदी गुन संदी व्रिद्धी संदी यन संदी और अयादी संदी दिर्ग संदी हों लोगों ने करी अब हमाने हैं गुन संदी गुन संदी क्या होती है यदि ए और आ के बाद ई ई आए तो और के बाद लेख 17 मेशंगें मरत बैला। तो क्याहिए अच्छा अच्राइश? कछा तो आ हे क्याहिछ ए तो हॉह थifice सदेशं करो होई तो होई और आल जराओ निवाल रहां तो हुए क्या क्या है ए और आ के बाद ए आए तो ए और आ के बाद उ आए तो ओ है और आ के बाद री रीशी आए तो अर इस तरह से यह बन जाएंगे आए इंके अग्जांक्पर्स देखते हैं जैसे सुप्राइए अ ए प्लस ई क्या से बनेगी गज़ प्लस इंड्र क्या बनेगगा गज़ेंद्र इसमें किस किस का योग हुआ जधन अधन जै तरब भणे हैं न तो ए कि माथ्रों मतलब की इसकी मात्रों बढेगी इमकी मात्राइं बढेगी दुन्दों के ठीक है और ये R बनेगा तो इसतरे से गज प्लस इंद्र गजेंद्र जधन अधन E जे ठीक है R प्लस E इसका भी A बनेगा जैसे महा प्लस इंद्र महेंद्र यहां क्या था हधन अधन E हे बनेगा था ना तो महा प्लस इंद्र महेंद्र इसकतर ऐ धनद्र बड़ी तो अब ही A देट杉से बनेगा तो इसके क्या है ए-क्नी मात्रा बन गी हमनेए देखना कि महत्रा कि नहुत कि किस-किस की कायोग हुआ है आ और ई माधन आ प्लस ई में बढ़िया तो उमा प्लस इश उमेश इसी तरह आदला नियम देखते हैं इसमें ये तीन ही नियम है गुन सकती है दूसरा नियम क्या है आ प्लस उ क्या वनगा ओ मतलब कि छोटे ओ की मात्रा आएगी यहां पर यह मात् आएगी जैसे लोग प्लस उक्ति क्या मनगा लोको उक्ति लोग प्लस उक्ति लोको उक्ति इसमें किस-किस का योग है को अधन उधन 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 क्या मनगा को लोग प्लस उक्ति लोको उक्ति इसी तरह आ और उग का योग होगा तो ओ की मात्रा चोटे ओ की मात्रा ह हाग है गुकर इसके बाद है और प्लस उ का भी ऑ की मात्रा भेंगि धहीं higher future की सूरीय प्लस बनेते कि सूरिय सूरिय ओशिते मा खूर्य कि उश्मा सुड लुट का हुआ जैसे एक जेस बूस बूस клиा मिखे हरेओं थे टो की मात्रा ही मात backs सुर्य प्लस उश्मा सुर्योश्मा उसके बाद है बड़ा आ प्लस बड़ा उ तो क्या इसकी क्या मात्रा बढ़ेगी बड़े चोटे उपी मात्रा बढ़ेगी यह दूसरा नियम है हमारा गुण संदी का प्लस बढ़ा ऊ प्लस बढ़ा उ ओ तो क्या हुआ महा प्लस पुर्मी महु ऐसके तीसरा नियमों इसकी का आप्लस अद कैसे सब्त प्लस रिशी सब्थ रिशी सब्थ हर ओर रिशी और का योग हुव है कि प्रताश आु और री घायोव यहां भी और ही बनेगा जैसे महा पलस रिशी महा पलस हैकं हमेशा आप गजेंद्र महेंद्र इसलिए मैंने एग्जांपल ही है ताकि आप लोगों को यहां देखने से लिए दुबारा पढ़ने की विजूठने पड़े तो महाप्लसरीशी महेशी क्या बनेगा महेशी क्योंकि अर बन गया था यहां पर क्या बनेगा अर आप्लसरी अर तो यहां क्या बनेगा सब्लसरीशी सब्तर्शी महाप्लसरीशी महेशी यह था माणा गुन संदी का पूरा डिटेल में टोपित है तिसे नमर पर आते हैं व्रिधी संदि आती है और ए और आ के बाद ओ अउ हो तो अउ की मातरा आती है इसमें वह लिए दो ही केवली इसमें ये दो ही नियम है ए और आ के बाद ए अई आये तो अई की मातरा और ए और आ के बाद ओ और आये तो अउ की मातरा ऐसे एजम्पल के जड़ा दिखते हैं एक प्लस एक क्या मनेगी आई जैसे एक प्लस एक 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 प्लस एक एक इसमें किस किस का लोग हुआ है को प्लस ओ प्लस ए क्या मनेगी आई इसी तरह हित प्लस एशी हित प्लस एशी क्या मनेगी हित आशी कुण सी मात्रा होई अई की मात्रा तब प्लस अप्लस ए क्या मेंग्या अई हाई की मात्रा लगेगी हित प्लस एशी हित एशी इसके बाद अप्लस अई आए तो भी अई की मात्रा ही आएगी आ प्लस अई आए तो भी आई की मात्रा आएगी जैसे राज प्लस एश्वरे राज प्लस एश्वरे राज प्लस एश्वरे राज एश्वरे जैसे जद प्लस आ प्लस आई तो क्या आएगी आई की मात्रा आएगी राज तस एश्वरे राजयश्वरे इसके बाद आ प्लस ए आई तो भी आ की मात्रा आईगी, जैसे तथा प्लस ए तफैर, तथा प्लस ए तफैर, थधन आ धन आई आई की मात्रा आईगी, क्या में ना, तथा, प्लस ऐ तथाएल, इसके बाद, आ, प्लस अल, दौनों का योग होगा तो भी, अई की मातरा अल बनीगा, महान प्लस एक्के, महान महा प्लस एक के महेक के ह प्लस अ प्लस अई अई की मात्रा बनेगी महा प्लस एक के महेक के इसके बाद दूसरा नियम क्या है इसके सिर्स दो ही नियम है दूसरा नियम क्या है अ प्लस ओ अउ की मात्रा आएगी मतलब कि अउ की मात्रा आएगी जैसे दंत प्लस ओष्ट, दंत प्लस ओष्ट, दंत ओष्ट, दंत प्लस ओष्ट क्या बने है, दंत ओष्ट, यह किस-किस के योग से बने है, त प्लस अ प्लस ओ, आउ, त प्लस ओ, जलोद, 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 लो प्लस ओ, प्लस ओ, आउ, आउ की मात्रा ही आएगी, जल प्लस आलेगी यहां पर इसी तरह है आ प्लस ओ आउ तो यहां पर महा प्लस ओज महोज तो हो प्लस आ प्लस ओ आउ तो आउ की यहां पर मात्रा बढ़ी महा प्लस ओज महोज इसी तरह है आ प्लस आउ तो भी आउ की मात्रा आ यहीं महा प्लस ओश्ड महोश्ड हा प्लस आप्लस अव, अव की मात्रा बनेगी स्तरें महा प्लस ओश्ड महोश्ड ये बनेगा महोश्ड, ये व्रीधी संथिये यह संधी, जब ई, ई, उ, उ, या री के बाद कोई भी स्वर आए, कोई भी स्वर आए, तो इनके मेल से ई, ई का य, उ, उ, का व, और री का र हो जाता है क्या हो जाता है, जब ई, ई, उ, उ, और री, इनके बाद कोई भी भी स्वर आए, आए, चाहे आ हो, चाहे ई हो, चाहे ए हो, कोई भी आए, तो उसका क्या हो जाता है, य हो जाता है और उ के बाद कोई भी स्वराय तो क्या हो जाता है व हो जाता है और री के बाद कोई भी स्वराय तो र हो जाता है इससे देखते हैं एक्जामसल की दोरा इ प्रस अ य य जैसे अती प्रस अंट अत्यांट यहाँ छोटी इ और ए जो है इन दोनों को मिलके क्या होना है ये ए और एटा अगतो जब यहाँ पर संदी किया गया है तो क्या बन गया है ये अती प्लस अंत अत्यंत ए प्लस आ या जैसे अभी प्लस आगत अभ्यागत अभी प्लस आगत अभ्यागत यहाँ छोटी ए और बड़ा आमिल कर क्या होगे या होगे अभी प्लस आगत अभ्या प्लस घॉर ईब और अगर आता है इसके बाद तो क्या होगा यह और बड़ा कर लागा यह बढ़ी ़ॉर्ट्आ ज्यसा देवी प्लस अर्पण देवेश्पन बड़ी ए फ्लस फ स चोटा अ का एक यह, देवी प्लस अरपन, देवी अरपन, इसके बाद है बड़ी ए प्लस बड़ा आ या, जैसे सखी प्लस आगमन, सखी प्लस आगमन, सख्थागमन, सखी बड़ी ए प्लस बड़ा आ, दोनों मिलकर क्या हुए, या, सखी प्लस आगमन, सख्थागमन, छोटी ए प्लस छोटा बन गया U येक चोटला उप्त एक चोटला झागे ही चोटला एक तर चाही भादा बड़ी होगी नी प्लस उन न्यून नी प्लस उन न्यून नैको छोटी ए बड़ा उ क्या होगा या को बड़े उ की मात्रा न्यून आगे हैं बड़ी E प्लस छोटा U, या को छोटे U की मात्रा, अगर छोटा U है तो छोटे U की मात्रा, बड़ा U है तो बड़े U की मात्रा, चाहिए E को ऐसी जी हो, छोटी हो या बड़ी हो, ठीक हैं, बड़ी E प्लस छोटा U, छोटा, या को छोटा U, जैसे सखी प्लस उद्य सखी उद्ध्य, सखी उद्ध्य, सखी उद्ध्य, बड़ी E और छोटा U का क्या होना, छोटा U की मात्रा होगी, यह के U, बड़ी E प्लस बड़ा U, यह को बड़ा U, जैसे नती प्लस उर्मी, नदी प्लस उर्मी, नदी प्लस उर्मी, नदी प्लस उर्मी, तो बड़ी E और ब प्रतेग। यहां, छोटी e और छोटी a जोगनों काई लोग होने के बादgen यहां को आक की मात्रा हुई है। शयंदित इसलिए प्रत्पी-प्रतेओ बड़ी e PLEASE अई हम ड़ines आ की मात्रा वानी यहां कराबनेगी यह देवी प्लस एश्वरे देवयाश्षरे यह इसे तरह है उ प्लस अ व अनु प्लस अई अन्वे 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 चोटा उ और छोटा आय new लेकर क्या बड़े व आगे दिखते हैं छोटा U प्लस आ वा छोटा U प्लस बड़ा आ वा गुरू form अभदेश गुरू प्लस आ देश क्या मन गया गुरौ आदेश यः छोटा U है और ये बड़ा आ है तो क्या हो गया दोनों मिलकर वा हो गया गुरु प्लस आदेश गुरु आदेश बड़ा उ प्लस बड़ा आ वा जैसे वधु प्लस आदेश वध्वा देश बड़ा उ और बड़ा आ वेजर क्या बनेगे वा बनेगे वधु प्लस आदेश वध्वा वेरिश वध्वा देश उ प्लस ए वी, छोट्टा उ प्लस छोट्टी ए वी, वैको छोट्टी की मात्रा बनेगी, जैसे अनू प्लस ए ती, अन्वी ती, अन्वी ती, छोट्टा उ है और छोट्टी ए है दोन नम्रीकर वैको छोट्टी की मात्रा बनेगी, अन्वी ती, छोट्टा उ प्लस छोट्ट बड़ी A आए तो भी वे ही बनेगा, छोटा U प्लस बड़ी A आएगी तो भी वे ही बनेगा, गय इसके बाद है, तीसरा नियम है इसका, री प्लस अर, पित्री प्लस अरपन, पित्रपन, ऐसे बोले जाता है, री प्लस आ, रा, री प्लस आ क्या बना है, रा, जैसे मात्री प्लस आदेश, मात्रादेश, मात्री प्लस आदेश, मात्रादेश, री की मात्रा और आ, दोनों में क्या होए? रा, तो यहां प्यां ब मलेगे मात्री प्लस आधेष मात्राधեշ, री प्लस उ, खोटाओ। रैको छोटाओ, मात्री प्लस उ见 देष मात्रुक देष, मात्री प्लस उपदेश मात्रुपदेश इसी प्रकार री प्लस छोटी ई बनेगी रे रेको छोटी ई री जैसे पित्री प्लस इच्छा पित्री प्लस इच्छा पित्री प्लस इच्छा पित्री प्लस इच्छा री की मात्रा और छोटी ई दोन्यों मिलकर क्या बनेगे रेको छोटी ही मात्राटों, पित्री प्लस इच्छा, पित्र इच्छा, यह मने देखा यन संदी, अयादी संदी, अयादी संदी की पैचान क्या होती है, यदि पहले शब्द के अंत में, A, I, O, O, और दूसरे शब्द के आरंब में कोई भी भिनसर हो, कोई भी भिनसर हो, तो A का आय, आय का आय, O का आउ, और आउ का आज हो जाता है, क्या नताए मैंने, यदि पहले शब्द के अंत में, तो पहला शब्द जो है, संदी का पहला जो शब्द है, उसका अंति जो वन है, वो A, I, O, आउ हो, और दूसरे जो शब्द है, उसका आरंब में कोई भी भिनसर हो, तो A का I, A का I और O का A और O का A हो जाता है तो इसे क्या पहेंगे अया अधिसम्ली पहेंगे देखते हैं इल्द के द्वरा जैसे A प्लस A आ जैसे शे प्लस अन शेयन शे प्लस अन शेयन यहां A की मात्रा और A दुनों का मिने रहुआ तो क्या हुआ, आय, शे प्लस अन शेयन, चे प्लस अन चेयन, चे प्लस अन चेयन, आय प्लस अ आय, जैसे गय प्लस अक गायक, गय प्लस अक गायक, गय प्लस अन गायन, गय प्लस अन गायन, ओ प्लस अ आयन, ओ प्लस अ आयन, ओ प्लस अ आयन, ओ प्ल और ए, जुन्नों का मेर हुआ तो क्या हुआ, अव, भो प्लस अन, भवन, पो प्लस अन, पवन, पो, ओ प्लस अ का जुन मेर हुआ, तो क्या हुआ, अव, तो क्या हुआ, पो प्लस अन, पवन, इसी तरह से देखते हैं, अव प्लस अ, आव, अव, प्लस अ, आव, जैसे पो प प्लस अक पावक और बड़े उक्ट मातरा आऊ की मातरा और अवग की मातरा अ दोनों मिलकर क्या बड़ी है आऊ धोक प्लस अक धावक एक पहचान ओर रहें इसकी अयादी संदी में जो होता है मुख्य रुप से तीन वर्लों का शब्द बनता है मुख्ये रूप से कितने वन्वों का शंद वनता है तीन ही शंद्वा बनता है और इसमें ज़्यादा मात्रा हुपब entered a जंबh से या सिंपल टीन वर्णों जो मुठ्याब होता है मुख्य जओ एक्जाम पततें यही थे इसके इसके लाए कर भुका और रहा गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें लोगों को बिल्कुल आसान पैचान करने का तरिका है कि तीन उनके योग जो होगा तो तीन वर्णों का योग होगा आप ज़रूर देखिएगा कई बार मोश्टी आते भी हैं जो थोड़े से दफ लगते हैं जैसे शे प्लस अन शैन बना देते हैं कई तो यहां शैन बनेगा तो इसलिए देखना है कि यहां पर मूँख्या रूपसे तीन वर्णों का योग होगा वही जो होगा वह आयादी संदी होगा यह हमने देखा स्वर संदी का पूरा टोपिक वेंजन संदी, किसी वेंजन का स्वार या वेंजन से मेल होने पर जो विकार उत्पन होता है, उसे क्या कहते हैं, वेंजन संदी, किसी भी वेंजन के बाद या स्वार आए, या स्वार के बाद वेंजन आए, तो उसके मेल से जो भी विकार उत्पन होता है, तो उसे क्या कहते इसके बाद देखते हैं इसके बार देखते हैं। देखते हैं वर्ग, वर्ग रिवर्टन प्रिवर्टन समसे पहला की है वेजिन का प्वर्ग का पहला série क् रूप में प्रिवर्टन कैसे होता है दिक प्लस अंबर, दिगंबर दिप टज दिध यहां पर आता है इसलीए हिहां पर भी आताल लग्या है इसका हमत्रों है चो बन गया द्वित्यु का मतले होता है एक आता और एक पूरा तो यह क्या होता है द्वित्यु वर्ड होता है तो क्या हुआ यह का गव में प्रिवर्टन हुआ दिक प्लस अंबर दिक प्लस गज दिक गज चव का जव में कैसे होता है अच प्लस अंत अजंत हच प्लस अंत अज दूसरा इंडियों देखते हैं वर्ग के पहले वर्ण का पांच में वर्ण में प्रिवर्ण ये तो था वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में प्रिवर्ण अब है वर्ग के पहले वर्ण का पांच में प्रिवर्ण कैसे होता है देखते हैं को का अड़व में प्रिवर् बाढ़ में, तो का नौ में शट्ट प्लस मार्ध सन्ड मार्ध, शट्त का नौ में प्रिवर्टन हो गया, हलंद इसलिए रहता है क्योंकि जिसर्ग, वेंजंस संडिप तभी होगी, जर्ब इसके जोगा है, दerson होता है पुर्भी वर्ण जो है वो आधा है तो तो पर न कैसे होता है और झाल करना सर्ब चौंशिकönёл 005 तो जो पैलोडर्चाल इसाल इससका पाल प्र अठाल प्रन और है उसमें कैसे पर तो गुवर्ण होता है शेट प्लस मास either शेट प्लस मास शन मास तर का न्मी परिवरतन देखते हैं उत प्लस नती अपना तीसरा नियम हम देखते हैं तर का नियम जो है क्योंकि तर से बोग ज़त आते है को की हित्या को तो तर का नीरू को को से अते हिस्थर में देख्तें पहले तर के साथ अगर च योग होता है और उसकी साथ च तो च जो न जो है द्लित बर्ड हो जाता है दूर पूरा च हो ज्ञता है का नहीं को नहीं कि यह द्त छ ऑस जड़емся से उत प्लस चाण, उत चाण, उत प्लस चाण, ता क्या बन गया, आदा च, उत प्लस चाण, उत चाण, ता का छ मिद कैसे, ता और छ का जब मेर होता है, तो च च बन जाता है, ता आदा ता और छ, दोनों का जब मेर होता है, तो च च च बन जाता है, जैसे तत प्लस चाया, तत लूब मतलब्स जो ज़ल हो जाता है ऑल जडाता है सबूद्ध जो होते हैं वह आदे क्यों यहां तर है यह भी आता है और यह जर है यह भी आता है इसलिए दोनों ही जर क्या होंगे आदे होंगे उत्र प्लस ज्वल क्या बनगा उज्वल जिसके दोनों जर जो है वह आदे आदे हैं तो उत्र प्लस ज्वल उज्वल तर का जब तर के साथ योग होता है तो टक्ट बन उसको तो बन जाता है तो बने जाता है जैसे उत प्लस डैन उत प्लस डैन उत प्लस लास उत प्लस लास उल्लास त जब हम तो और हग का यह वह को सब्सक्राइब बाइब है यह जैसे उत्त प्लस रहुआ उद्धर्ण उत्त प्लस हण उद्धर्ण इसी तरह से तो प्लस छ क्छ तो प्लस छ यह वह बहूंं चछ बन जाता है मा संबंधी नियम, मा संबंधी नियम के बाद, मा जो है मा वेंजन जो है उसके बाद कसे मा तर कोई भी वेंजन हो तो है उसी वर्ग का पंचम वर्ण अड़े अने में में बदल जाता है धान के तो पर देखते हैं एहम प्लस कार क्या बन जाता है एहंकार संध्या शं जय सं प्लस्तोश सं प्लस्टित शंचित इसे लाशे हमने देखा म के वादसे मा की के वर्ण का वेंजन आता है तो जो है पंचम वर्ण के एउर्ण ने के बदल जाता है आगे नेखते हैं म का दूसरा में म के बाद यार लव शस सह को इन में से कोई भी वेंजन आता है तो म जो है वो अनुस्वार के रूप में बदल जाता है मतलब कि अंग की मात्रा में बदल जाता है अनुस्वार में अन की मात्रा में बदल जाता है जैसे सं पलस योग सं योग सं पलस शे शंशे सं पलस वर्ट सं वर्ट सं पलस रचना सं रंचना सं पलस रकषण सं रंचAK samh पलस शार संसार सम प्लस साल, संसाल इसला नहीं देखने में का मा के बार ज़िए मा ही आए पहले ही मा है और बाद में मा आए तो मा जो है दुईत्व में बदल जाता है दुईत्व का मतल होता है आदा मा और पूरा मा इसले बदल जाता है दुईत्व का मतल क्या होता है जिसमें दोनों बढ़ मां हो, एक अद्दा और एक पूरा, जैसे दृत्वर्ण होता है, मां और मां, ये इसने बदर जाता है, जैसे सम प्लस मती, सम मती, सम प्लस मान, सम मान, सम प्लस मान, सम प्लस मुख, सम मुख, सम प्लस मेरन, सम मेरन, सम प्लस मेरन, सम मेरन, इसके बाद वेंजन जो संदी है उसका आखरी जो नियम है वो देखते हैं पांचान लि र और श के बाद यादि न आ जाए र और श शटकोन इसके बाद न आए तो वह वर जो है और हो जाएगा और के रुप में प्रवर्सित हो जाएगा और यह जो है इसके अंदर में जैसे परी प्लस नाम परी प्लस नाम परी प्लस नाम री प्लस न रिर भाश प्लस न भाशन भाश प्लस न भाशन त्रिश प्लस न त्रिश न तो यह कौन सा रुप्था वेंजन संदी के अंदर पहले श्वर आया है उसके बाद वेंजन आया है तो श्वर को वेंजन का मे जो है इसके उपर वो लियम जो है लाग होता है परी प्लस नाम इसमें क्या है जो है इस्वर है वो उसके बाद नाम न जो है वो वियंजन है तो इसके बाद न है तो रिन बन जाएगा भाष यहां पर अस्वर आता है भाष प्लस न भाषन त्रिश यहां भी अस्वर आता है अब त्रिश प्रफना त्रिशना ये था हमारा पुरा व्यंजन संधी का टोपिक विसर्ग संधी विसर्ग मतलब जब अंग है के दो बिंदिया आती है इसे हम विसर्ग कहते हैं विसर्ग के बाद स्वर्य व्यंजन आने पर उसके मिल से जो विकार होता है उसे क्या कहते हैं विषर्ग संधि कहते हैं जैसे मनय, प्रसरत, मनोय रथ, मनय प्रसरत, मनोय रथ, विषर्ग संधि के कुछ नियन देखते हैंि विषर्ग का श, श, स में प्रिवर्टन झा शल्गम, शल में प्रिवर्तित होते हैं कख टठ पफ ये जो है शेशत कूंड शेशत कूंड में प्रिवर्तित हो जाते हैं जैसे नी प्रस छल निश्चल छेशत में प्रिवर्तित हो गया और श में लेकिन सारी आदे देखो आपे वह देख्केया दूण फ्यट्र दूणत चरित इसके बाद है नहें प्लस्टेज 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 नह और आगे देखते हैं, विशर्ग का रह में प्रिवर्द होना, विशर्ग जो है, वो रह में कैसे प्रिवर्दित होता है, इसके example देखते हैं, जैसे दू प्लस गूर, दूर गूर, नी प्लस जन मेरजन, नी प्लस जन मिर्जन, दु प्लस आचार दुराचार, दु प्लस बल दुर्बल, नी प्लस उत्तर मिरुत्तर, नी प्लस धन मिर्धन, नी प्लस धन स्विर्धन. आगे देखते तीसरे आगे में, विसर्ग का ओ में परिवर्तन होना, ओ की मात्रा में परिवर्तन होना, छोटे ओ की मात्रा में कैसे परिवर्तन होती है, एक्जाम्पल देखते हैं, जैसे मने प्रस बल, मनो बल, मने प्रस बल, मनो बल, मने प्रस रंजन, मनो रंजन, मने प्र खति अधोवती, इंतैके बाद है विसर्ग, जो है जो है उच नेम है विसर्ग का लो जाता है या फिर मात्रा बड़ी हो जाती है लोगों ना मतलब विसर्ग के जगे को पुछ नहीं आएगा सिर्फ जो इकी मात्रा होगी बड़ी हो जाएगी जैसे नी प्लस रस नीरस नी प्लस रज नीरज नी प्लस रज नीरज ये जो है आम ने देख्या विसर्ग संदी के बारे में पूरा डेटेल से अब विसर्ग या फर रो में या फिर ओ की मात्रा मे या फिर भूप हो जाता है यही चार इसके नियम है जो कि आप लोगों को करने है इसके बाद आज जब हमने संदी का प्रतोपिक करी लिये तो संदी विछेद के बारे में थोड़ा देख लिती हैं संदी का मतलब था जोड़ना, जोइन करना, मतलब वर्णों को जोड़ देना, वो संदी था लेकिन संदी विच्छेद का मतलब होता है अलग करना, संदी की हुए वर्णों को अलग करके पहने वाले स्थिती में लाना जो होता है, वो क्या होता है, संदी विच्छेद कराता है जैसे सभी का संधिया सम को प्लस का संधिया, यह कुंसी संधि और संधिया संहार का संधिया, यह कुंसी संधिया sick ? तपो बल तपह प्लस बल ये कौन से संधी है वेदांत वेद प्लस अंत वेदांत ये कौन से संधी है इस तरह से संधिया आ सकते हैं उनका विच्छे दित्रक्यों के नाम भी है आप लोगों को प्तिस करने पड़ेगी ये हमने आज डिटेल से अपना ही टोपिक किया है संधी का आज ये था हमारा आज का टोपिक संधी जो हमने बने डिटेल से किया आशा करती हूँ कि आपको पसंद आएगा और आप इससे ज झाल